दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं Vlogging Ajay यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में दिखाने वाले हैं आपको रात में किस प्रकार कांवड़ यात्रा होता है पुरुषोत्तम मास के महीना में। और इस वीडियो को आप ज़रूर अंत तक देखिएगा, काफ़ी बड़ा वीडियो होने जा रहा है क्योंकि यहाँ से यानी कि देखा जाए अभी यहाँ का लोकेशन है आपका घोरमारा, यानी कि जो आपका आध्यात्मिक भवन है उससे जस्ट आगे बाहर आकर के और इस वीडियो को मैं प्रारंभ कर रहा हूँ। आप लोग कमेंट करके भी पूछ रहे थे कि भैया जो है कहाँ से आप वीडियो प्रारंभ करते हैं, उसका जो है लोकेशन वगैरह बताते रहिएगा। तो देखिए घोरमारा से इस वीडियो को प्रारंभ कर रहे हैं और काफ़ी बड़ा ये वीडियो होने वाला है, आप लोग ज़रूर अंत तक देखिएगा। इसके बीच में दिखाएंगे कि किस प्रकार कांवरिया पथ में आपका भीड़ होता है, किस तरह अभी कांवर यात्रा होता है, यानी कि सोमवारी भी जो है सावन का चौथा सोमवारी यानी कि मलमास का पुरुषोत्तम मास का जो है दूसरा सोमवारी खत्म हो चुका है। और आज जो है हम लोग आए हैं कांवरिया पथ, दिखाते हैं क्या अपडेट रहने वाला है। फिलहाल सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और कमेंट करके आप लोग लिख दीजिएगा हर हर महादेव बोल बम। और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को फॉलो कर लें ताकि जब भी वीडियो डालूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। तो देख सकते हैं अभी जो है इधर बहुत खाली खाली दिख रहा है क्योंकि बहुत सारा जो है नाइट में बहुत सारा कांवरिया जो है दुकान में ठहर जाते हैं और बहुत सारा जो है आपका संस्था यानी कि जितने भी विश्राम करने का आपका धर्मशाला है उस जगह पे कांवरिया रुक जाते हैं क्योंकि देखिए रात में काफ़ी ज़्यादा कार्यक्रम आपका होता है। और वैसे तो कार्यक्रम का काफ़ी सारे वीडियो में आपको दिखा चुके हैं और आप लोगों ने देखा भी होगा हमारे चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो देख सकते हैं अभी जो है इधर पूरा यहाँ तक तो खाली ही दिख रहा है, देखते हैं आगे और जा कर के। अभी काफ़ी लंबा वीडियो होगा, आप लोग प्लीज़ कहीं ना जाने जाना है आप लोग को, यहीं वीडियो में बने रहिए आप लोग। और पूरा आप लोग को आज दिखाएंगे कैसा रहेगा दृश्य, देवघर तक चलेंगे। और यहाँ से देवघर का डिस्टेंस मान के चलिए कि आपको चार से पाँच किलोमीटर है और उतना जो है तय करने वाला है अभी हम लोग साइकिल से काफ़ी मेहनत करते हैं भैया आप लोग के लिए। देख सकते हैं एक हाथ से फ़ोन को पकड़ना, एक हाथ से साइकिल चलाना काफ़ी मुश्किल है, फिर भी जो है मेहनत हम लोग का काफ़ी ज़बरदस्त हो रहा है, लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं करते, आप लोग सपोर्ट कीजिएगा भाई को। और इस वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा और जितना होगा आप लोग भाई को सपोर्ट करने के लिए फ़ोन पे जो है नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। आप आपसे जो भी होगा दस बीस पचास सौ आप जो भी आपसे हेल्प होगा आप ज़रूर करें, क्योंकि देखिए आगे का प्लानिंग हम लोग का है sultanganj निकलना, उसके अलावा प्लस त्रिकुट पर्वत और तपोवन पहाड़, यानी कि ऐसा बहुत सारा पर्यटन स्थल है आपका देवघर में, जो कि बहुत सारे वीडियो अभी आने वाला है बहुत जल्द, यानी कि नंदन पहाड़ का भी जो है आप सबको दिखाएंगे। और इसी कारण आप लोग से हेल्प मैं लेने का प्रयास कर रहा हूँ। आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे, हेल्प करेंगे भाई को, तो जो है आगे का और अच्छा अच्छा वीडियो जो है आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं।
और अभी जो है सावन का लगातार मैं आपको अपडेट वगैरह दे रहे हैं और जो भी श्रद्धालु अभी आने वाले हैं उन लोग का welcome है, आप लोग आइए, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। बहुत जगह पे अभी और सारा शिविर लग रहा है, कल अगर होगा तो हम लोग जो है कांवरिया पे पथ फिर से जाएंगे। और उसके बाद एक महाकाल सेवा शिविर जो है आज 1 अगस्त 2023 को प्रारंभ हुआ है, उसका वीडियो मैं आपको दिखाएंगे। और काफ़ी अच्छा वहाँ पे जो है सुविधा वगैरह आपको दिया जा रहा है मलमास यानी कि पुरुषोत्तम मास के महीना में। और वहाँ पे लगातार कार्यक्रम वगैरह होते रहता है और खाने पीने का, ठहरने का उत्तम व्यवस्था है, आप वहाँ पर भी रुक सकते हैं, जो कि खिजुरिया सरासनी में आपका पड़ता है वो लोकेशन, ठीक है। इस रास्ते में आपको देखने को भी मिलेगा, आप देख सकते हैं लगातार मैं आपको कांवरिया पथ में जा रहे हैं और दिखा रहे हैं ऐसा कांवरिया जो है आज गुजर रहे हैं, किस प्रकार आज का यात्रा हो रहा है। समय काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, इसी कारण थोड़ा कांवरिया जो है कम आपको देखने को मिल रहा है। बहुत सारे दुकान में विश्राम कर रहे हैं अभी कांवरिया, बहुत ज़्यादा थक जाते हैं। 108 या 110 किलोमीटर जो भी डिस्टेंस है उतना कवर करना पैदल यात्रा, काफ़ी सारे बम को जो है नए नए आते हैं, उनके पैर में जो है छाले पड़ जाते हैं, ऐसा परिस्थिति से गुजरते हैं कांवरिया। लेकिन अगर आप लोग जानते हैं कि महादेव का दर्शन करने में थोड़ा तो कष्ट आपका होगा ही होगा अगर आप पहली बार आ रहे हैं। और बहुत सारे कांवरिया जो है 10 साल से 20 साल से आ रहे हैं, उन लोग का जो है एक्सपीरियंस हो गया कैसा कहाँ पे रुकना है और कितना किलोमीटर एक दिन में तय करना है, उन लोग को जो है ये सारा जानकारी है। और अगर आप लोग गांव के अगर कोई आपको साथी लेकर आते हैं तो उनके साथ आप जरूर आइए, उनके, उनका अनुभव है कि कितना साल हम लोग को आए हैं, कहाँ कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे सुविधा वगैरह अच्छा मिलता है, वो सारे आपको जो है अपने साथी के साथ आपको वो दिमाग आपको दिया जाएगा, मतलब वो, अ, क्या कर सक-, कर सकते हैं हम लोग, वो जो है नॉलेज आपको शेयर करेंगे, ठीक है। तो अभी जो है ये पूरा कांवरिया पथ पूरा लाइट से इधर एकदम लगाया गया है, कहीं पे आपको अंधकार वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। रात का मुझे ये जो है तीसरा चौथा वीडियो होने जा रहा है, बहुत सारा वीडियो में जो है आपको कांवरिया पथ का दिखा रहे हैं, इसी कारण आप लोग भी बोर हो गए होंगे। मैं सोच रहा हूँ कि जो है त्रिकुट पर्वत और वहाँ पे जो है रोपवे वगैरह चालू हुआ है या नहीं हुआ है वो भी मैं आपको दिखाएंगे, इसीलिए आप लोग से हेल्प मैं मांग रहा हूँ। अगर आप लोग हेल्प कर देंगे तो भाई को जो है आगे और अच्छे से वीडियो आप तक शेयर करेंगे। क्योंकि देखिए अभी जो है हम लोग का पेमेंट उतना नहीं बन पा रहा है। देखिए जो यूट्यूब का डॉलर है ना बहुत कम, अभी छः हज़ार सात हज़ार व्यू आएगा तब जाके एक, अ, हम लोग का अस्सी रुपये बनता है। तो समझ सकते हैं कि सात हज़ार आदमी देखेगा तब जाके अस्सी रुपये बनेगा। और वैसा अभी जो है सावन बीतने के बाद पंद्रह चौदह दिन उसके बाद जो है मलमास लग गया है, पुरुषोत्तम मास, यानी कि उसमें थोड़ा भीड़ कम है, इस, इसके कारण जो है कांवरिया थोड़ा नहीं आ रहे हैं। और जो आने वाले हैं वो तो अंतिम चरण में बहुत सारे कांवरिया आएंगे, जो कि पंद्रह दिन का आपका सावन होगा, उसमें बहुत सारा कांवरिया तब देखेंगे। और देखते हैं अभी जो है पेमेंट भी इसमें बहुत दिनों के बाद आएगा, यानी कि समझ सकते हैं अगस्त का अगर देखा जाए तो पूरा जो है जितना भी हम लोग सावन में काम किए थे उसका जो है रेवेन्यू देखा जाए तो वही आठ से दस हज़ार होगा, और वो भी जो है तीस अगस्त तक आएगा। तो समझ सकते हैं घर से जो है खर्च लेना बहुत दिक्कत होता है कि देखिए घर वाले आपको सपोर्ट नहीं करेंगे जब तक उनको आप विश्वास नहीं दिलाएंगे कि यूट्यूब से पैसा मिलता है, तो जब तक उसको देखने को नहीं मिलेगा तो आप लोगों को सपोर्ट जो है घर वाले मुझे भी नहीं करते हैं। तो ऐसा परिस्थिति से हम लोग गुजरते हैं और इसी कारण आप लोग से कुछ हेल्प वगैरह मांगने का प्रयास करते हैं। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक में मैं भी जो है ना आपका लगभग एक लाख व्यू जाएगा तब जाकर कितना एक डॉलर बनेगा। ऐसा फेसबुक पे अर्निंग है, काफ़ी कम अर्निंग हो रहा है। तो क्या ही करें, जब इसमें ठान लिए कुछ करने का तो आगे और बड़ा बड़ा चीज़ जो है हासिल अभी करना है। अभी समय बहुत है और मेहनत भी काफ़ी हम लोग को करना होगा। तो इसी कारण आप लोग से लगातार अगर आप लोग का सपोर्ट रहा, प्यार रहा इसी प्रकार, तो आगे हम लोग जो है और आगे का और अच्छा अच्छा कंटेंट आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसी कारण आप लोग हमसे दिल के दिल से जुड़े रहिए। हम लोग भी जो है क्या है इसमें जो है मैं भी आपको जानूंगा, आप भी मुझे पहचानेंगे। ऐसा होता है कि यूट्यूबर के साथ कुछ ऐसा समस्या होता है, अगर आप लोग दोस्ती बना के रखेंगे तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा दिखाने में। तो देख सकते हैं ऐसा कांवरिया पथ का अपडेट है। इसी बात में जो है पूरा दिल का जो है दर्द वगैरह भी मैं आप सबके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए आप लोग मेरा यूट्यूब फैमिली है, दिल से जुड़े हुए हैं, इसी कारण आप लोग के साथ ये सारा दुख दर्द जो, जो है शेयर करते हैं। ए, और एक अभी क्रिशन भी नाम है जिनका यूट्यूब चैनल है, उसका नाम रंजीत शर्मा है, उनका भी जो है इस बार काफ़ी कम अर्निंग हुआ है। हम लोग जानते हैं कि कैसा परिस्थिति से हम लोग को गुजरना पड़ता है, काफ़ी दिक्कत भी होता है, तो क्या ही करें, सब कुछ दुख दर्द जो है शेयर ना होता है, नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर भी जो है अगर हद से पार हो जाता है तो आप लोग को ये शेयर करना बनता है हम लोग का। तो ऐसा हम लोग का अभी परिस्थिति गुजर रहा है, तो आप लोग अगर सपोर्ट करते हैं तो आगे का और अच्छा अच्छा वीडियो जो है आप तक शेयर करेंगे। और फिलहाल चलिए कांवरिया पथ में आए हैं तो इसका बात करते हैं, ये सारा चीज़ साइड में रखते हैं, ठीक है। तो जितने भी कांवरिया जो है मिलने के लिए हमसे चाह रहे हैं वो कॉल वगैरह कर लीजिएगा। और जो भी हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर है, बहुत सारा ऐसा भी कंफ्यूज हो, हो जाते हैं कि नंबर वगैरह जो आपका नहीं दिख रहा है कहाँ से लें, तो होगा तो स्क्रीन पे भी मैं आपको दे देंगे। अगर आप लोग ये वीडियो को यहाँ तक देख लिए हैं तो जो है आपको नंबर यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। और हर एक वीडियो वीडियो आप जैसे देखेंगे, वॉच करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिखा हुआ रहता है नंबर वगैरह, आप वहाँ पे चेकअप कर सकते हैं, आपको नंबर मिल जाएगा। आप लोग बहुत ज़्यादा होशियार हैं, आप लोग समझ सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन क्या होता है, ठीक है। तो यही है महाकाल सेवा शिविर जो कि औरंगाबाद से आकर के पवन भैया के जितने भी सदस्य हैं उनके द्वारा लगाया जाता है। अभी देखिए रात में काफ़ी लाइटिंग के साथ एकदम सजाया गया है, काफ़ी खूबसूरत ये देखने को मिल रहा है। और कल जो है दिन में हम आकर के यहाँ का एक इंटरव्यू जैसा लेंगे और उनसे जानेंगे कैसा जो है उन लोग का सेवा वगैरह बम लोग को दिया जाएगा और कितना दिन दिया जाएगा। अभी जो मुझे पता है एक अगस्त से प्रारंभ हुआ था और आज ही प्रारंभ हुआ है और इकतीस अगस्त तक यानी कि सावन का अंतिम चरण जो है जो आपका चलेगा तब तक यहाँ पे सेवा वगैरह दिया जाएगा। इसके बारे में और डिटेल से हम बात करेंगे अगला वीडियो में। फिलहाल इसके बारे में जो है अभी हम लोग कांवरिया पथ में चल रहे हैं तो आज चलिए दिखाते हुए जा रहे हैं। अभी जो है ना थोड़ा सुनसान हो गया क्योंकि देखिए बहुत सारा कांवरिया जो है रुक गए हैं और अभी जो है मलमास में आपका थोड़ा भीड़ भी कम हो गया, इसी कारण कांवरिया पथ कहीं कहीं पे जो है सुनसान आपको देखने को मिलता है।
तो खैर कोई नहीं, दुकान वगैरह हर समय खुला हुआ है। आप दुकान में भी जो है आपको खाने पीने का सब सुविधा है, मिल जाएगा। थोड़ा कॉस्टली ले सकते हैं, लेकिन आप लोग बोलिएगा कि हम लोग जो है इनके वीडियो के देख देख करके आए हैं, तो मेरे हम लोग के बारे में अगर बता देंगे तो जितने भी दुकानदार हैं वो लोग शायद कम कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग को कॉस्टली कुछ ले रहा है तो हम लोग हम लोग से जो है कांटेक्ट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो जो होगा हम लोग उनसे बात करेंगे तो काफ़ी जो है आप लोग को राहत मिल सकता है। वैसा कुछ नहीं, हर दुकानदार आपको एक जैसा नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ है ऐसा मान जाएंगे आपके अगर कहने से हम लोग का, ठीक है। तो फिलहाल चलिए अभी हम लोग कांवरिया पथ में जा रहे हैं और ये खिजुरिया फाइनली पहुंच गए। और ये जगह खिजुरिया का मोड़ है, जो कि सरासनी भी इसी जगह को कहा जाता है, खिजुरिया सरासनी कहा जाता है, ठीक है। तो अगर आप लोग sultanganj से आते हैं बाबा धाम तो devghar में आपको इस प्रकार देखने को मिलेगा जब आप दुम्मा बॉर्डर इन करेंगे, यानी कि प्रवेश करेंगे झारखंड में, और उसी जगह से आपका पूरा devghar का डिस्टेंस वही दस किलोमीटर है। और बहुत दिन से हम लोग गोड़ियारी नदी भी नहीं गए हैं, गोड़ियारी नदी भी जाएंगे बीच में, क्योंकि अभी जो है समय भी नहीं मिल पा रहा है और काफ़ी समय हम लोग को लग, लग जाता है साइकिल से जो है इसी में चलने में। और दूसरे का बाइक वगैरह शायद हेल्प लेना पड़ेगा, किसी से मांगना पड़ेगा, तब जाके हम लोग जो है गोड़ियारी नदी तक जाएंगे। और उसमें जो है तेल वगैरह भी शायद बहुत खर्च हो जाता है। देखिए सौ रुपये से अगर हम लोग नहीं डलवाएंगे ना तो वैसे हम लोग घूर के नहीं आ पाएंगे, और साथ में एक चलाने वाला भी होना चाहिए, इसी कारण थोड़ा कॉस्टली हम लोग को पड़ जाता है। लेकिन फिर भी आप लोग को लगातार मैं अपडेट देने का ठान लिए हैं, तो रेगुलर आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। अगर हमारा दुख है तो आप अगर शेयर करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि दुख शेयर करने से जो है कम होता है। तो जो भी हम लोग का तकलीफ़ अभी चल रहा था मैं आपको बता दिए, आप लोग अगर सपोर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई इसमें आपका जोर ज़बरदस्ती नहीं है कि आप लोग सपोर्ट कर ही दीजिए। जिसका इच्छा है, जो भोलेनाथ से जुड़े हुए हैं, हमसे जुड़े हुए हैं, भगवान भोलेनाथ का जो है श्रद्धालु हैं, जो भी उनके चाहता हैं, यानी कि जो भोलेनाथ को चाहते हैं, उनसे लगातार अपडेट हो रहा है जो है मैं आपको ये सावन का ही देने का प्रयास करें। इसी कारण आप लोग को जो है भोलेनाथ का नाम लेकर के आप मुझे कुछ डोनेशन कर सकते हैं, आपको और जो है बाबा की कृपा से और आपको आगे वृद्धि होगा और जो भी होगा आपका हम लोग का आशीर्वाद आप पर बना रहे, ठीक है। तो देख सकते हैं इधर जो है एक <laughs> बाइक वाले भी शायद पैदल चल रहे हैं, उनका कुछ समस्या हो गया होगा, मतलब पंक्चर वगैरह हो जाता है या फिर ट्यूब वगैरह में हवा कम रहता है। इधर साइड में आप देख रहे होंगे, देख रहे होंगे कि इधर एक और शिविर लग रहा है और ये शिविर आपका वही सरासनी में लग रहा है, शायद यहाँ से आगे में एक और लग रहा है। इसके बीच में जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियो में भी बोल दिए थे कि तीन शिविर और लग रहा है। ये सारा जो अभी प्रारंभ नहीं हुआ है, जब प्रारंभ होगा मैं आपको दिखाएंगे। अभी जो है एक शिविर आपका प्रारंभ हो गया है, वही महाकाल सेवा शिविर जो कि सरासनी में ही है आपका। आ, आप अगर आएंगे तो दुम्मा बॉर्डर से आपको छः किलोमीटर बाद देखने को मिलेगा, नहीं ठीक है। अगर आप दुम्मा बॉर्डर से छः किलोमीटर प्रवेश करते हैं, यानी कि सफ़र को अपना पूरा करते हैं यात्रा को, तो आपको तब मिलेगा देखने को। और इसके बीच में इस कांवरिया पथ में जो है बहुत जगहों पे आपको जो है ना बहुत सारा देवताओं का जो है प्रतिमा ईश्वर बैठाया गया है, जो कि आपको देखने को मिलेगा।
आप वहाँ पे आरती वगैरह ले सकते हैं और आ, कुछ जो भी आपका हो वहाँ पे आरती देने के लिए आप पैसा वगैरह दे सकते हैं, ठीक है, आपकी इच्छा। और हर रास्ते में हर जगह पे आपको खुला जो है सिक्का मिल जाएगा। अगर आप लोग आपके पास खुला नहीं है तो खुला जो है आपको दस का सात रुपये या फिर छः रुपये दे जा, दिया जाएगा, उसमें आपको उनका जो है बट्टा वगैरह काटा जाता है, ठीक है। तो ऐसा जो है सावन के महीना में आपका होता है। अगर आप लोग हर साल आते हैं तो आप लोग को सब कुछ नॉलेज होगा कि किस प्रकार हम लोग कांवड़ यात्रा करते हैं और कैसा अनुभव रहता है, वो आप लोग जानते ही होंगे। और जो भी श्रद्धालु देख रहे हैं इस वीडियो को, प्लीज़ आप कहाँ कहाँ से देख रहे हैं वो कमेंट करके बता दीजिएगा। और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अच्छा अच्छा आप सभी का कमेंट जो है रीड करते हैं, बहुत अच्छा लगता है आप लोग का कमेंट पढ़ करके। और देख सकते हैं अभी जो है ये कांवरिया पथ में इधर भी लाइट काफ़ी अच्छा दिया गया है, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा चलने में। अगर आप रात में भी जो है यात्रा को कंटिन्यू रखते हैं तो ये बहुत सारा कांवरिया क्या क्या करते हैं कि रात में ही जो है अपना यात्रा को पूरा करते हैं, क्योंकि देखिए दिन में जो है काफ़ी धूप भी रहता है। आज थोड़ा इधर बारिश हुआ, काफ़ी ज़ोर से बारिश हुआ है। और आज हम लोग जो है थोड़ा अपना खेती में यानी कि जो है किसान का काम थोड़ा आज किए हैं, यानी कि दो तीन खेत जा जो है हम लोग का, उसमें अभी जो है कादो वगैरह जो होता है ना उसको अभी किए हम लोग। और थोड़ा बिजी इधर भी हो गया, इसी कारण जो है रेगुलर दोपहर का भी जो है अपडेट वगैरह आपको नहीं आज दे पाए हैं। खैर कोई नहीं, कल हम लोग जाएंगे कांवरिया पथ और फिर जो है कल आपको दिखाएंगे। और धान भी धान का रोपनी जो है बोया जाता है, वो भी ज़रूरी है, क्योंकि देखिए हम लोग भी पुअर फैमिली से हैं, किसान ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है आप लोग के। अगर हम लोग ये उपजाऊ नहीं करेंगे तो फिर एक साल हम लोग क्या खाएंगे, ठीक है। ऐसा हम लोग का है, बहुत दिक्कत है। और कुछ ज़्यादा खेती भी हम लोग का नहीं है, क्योंकि देखिए हम लोग का वही देखा जाए ना तो अपना जो है पाँच से छः कट्ठा है हम लोग का अभी अपना ज़मीन है, और उसी में हम लोग जो है हर साल जो भी उपजाऊ होता है यानी कि चावल और गेहूं वगैरह जो भी होता है वो हम लोग घर से अपना कर लेते हैं। तो थोड़ा उसमें भी जो है हाथ बटाना पड़ता है। पिताजी भी यहाँ पे हमारा नहीं रहते हैं, थोड़ा ये बोलना नहीं चाहिए लेकिन मैं बता रहा हूँ आप लोगों को कि थोड़ा दिव्यांग है, और दिव्यांग के चलते ही थोड़ा जो है ना बाहर में एक संस्था में जो है आराम से वहाँ पे काम वगैरह करते हैं, जो कि कोलकाता में। और ऐसा परिस्थिति से जो है मैं गुजर रहा हूँ और मैं अकेला ही एक भाई हूँ। सारा रिस्क जो है हमारे ऊपर होता है, सारा बोझ जो है हमारे ऊपर होता है। और ये बोलते बोलते मुझे जो है रोना आ रहा है, लेकिन क्या ही करें, थोड़ा दुख हो रहा है ज़िंदगी में, लेकिन ये दुख वगैरह जो है काट करके आगे एक बहुत बड़ा इंसान जो है, बहुत बड़ा आदमी मैं बनने का सोच रहा हूँ। देखते हैं आप लोग का सपोर्ट अगर प्यार रहा है इस प्रकार तो ज़रूर एक सफलता आदमी हम लोग बनेंगे। बहुत मेहनत मैं कर रहा हूँ, घर का भी जो है काम वगैरह करना पड़ता है और साथ में आप लोग को अपडेट वगैरह देना। तो चलिए आज का ये वीडियो जो है यहीं पे समाप्त करते हैं। बोल बम, हर हर महादेव।